नमस्कार मैं हो यासमीन सुशान सिंग राजपूत केस में अब नए खुलासे होते जा रहे हैं 14 जून को सुशान सिंग राजपूत ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था इसके बाद से ही मुंबई पुलिस इस मामले की जाज कर रही है और करीब 40 लोगों से बात कर चुकी है लेकिन अब तक किसी ठोस नतीजे तक नहीं पहुँच पाई वही हाली में सुशान सिंग राजपूत के पिता के किस सिंग ने रिया चक्रवर्ती और उनके पूरे परिवार के खिलाफ F.I.R. दर्ज करवाते वे रिया पर कई गंभीर आरोफ लगाए है जिसके बाद पटनापुलिस मामले की चानवीन में जुट कई है लेकिन अब इस मामले में सुशान सिंग राजपूत की एकस गर्फरेंड अंकिता लोखंडे की ओर से एक बड़ी जानकारी सामने आई है जहां हाली में अंकिता लोखंडे ने एक पोस्ट शेर करते वे लिखा था सच जीतता है जिस पर कई स्टार्स ने रियाक्ट भी किया वहीं अब अंकिता ने रिया पर बड़ा खुलासा किया है रिपोर्ट की माने तो सुशान सिंग राजपूत की एकस गर्फरेंड अंकिता लोखंडे ने मुंबई पुलिस को इस बात की जानकारी थी है कि रिया चकरवर्टी से सुशान का रिलेशनशिप ठीक नहीं था सामने आ रही रिपोर्ट की माने तो अंकिता लोखंडे ने बिहार पुलिस के सामने खुलासा किया है कि सुशान सिंग राजपूर्ट रिया चकरवर्टी के साथ रिष्टे में खुश नहीं थे वो इस रिष्टे से बाहर निकलना चाते थे क्योंकि रिया उन्हें प्रतारित कर रही थी अंकिता लोखंडे ने बिहार पुलिस को बताया कि उनकी डेब्यू फिल्म के वक्त सुशान सिंग राजपूर्ट ने उन्हें बधाई देने के लिए मेसेज किया था इसे दौरान दोनों की बातचीत हुई थी इस बातचीत के वक्त सुशान सिंग राजपूर्ट एमोशनल हो गए और अंकिता के पूछने पर उन्होंने ये बाते कही थी कहा तो ये भी जा रहा है कि अंकिता लोखंडे ने अपनी बात साबित करने के लिए मुंबाई पुलिस को बतार सबूत सुशान सिंग राजपूर्ट के वाट्साप चार्ट स्क्रीन शॉट भी दिखाए है बीते दिन रिया चकरवर्टी के घर पर बिहार पुलिस के चार अधिकारी पहुँचे थे जहां से रिया नदारत मिली और इसके बाद अब पुलिस रिया चकरवर्टी की चानबीन में जुट गई है दूसरी ओर रिया चकरवर्टी ने सबसे महेंगे वकील सतीश मानशिंदे को हायर कर लिया है सतीश मानशिंदे, सल्मान खान और संजेदत के वकील रह चुके हैं और वो एक दिन के लिए कथित तौर पर 10 लाग रुपे चार्ज करते हैं ऐसे में रिया चकरवर्टी के खिलाफ सुशान सिंग राजपूत के फैंस का गुस्सा भी खॉल रहा है रिया चकरवर्टी इतना महेंगा वकील कैसे हायर कर पा रही है वो मुंबई में ही केस ट्रांसफर क्यों करवाने की अपील कर रही है रिया चकरवर्टी आखिर क्या चुपा रही है और पुलिस से क्यों बच रही है ऐसे तमाम सवाल फैंस के जहन में गोंच रहे हैं